एक गीत आपने भी सुना होगा शायद, हम तो गाते ही है। है देह विश्व, आत्मा है भारत माता, सृष्टि प्रलय पर्यंत अमर यह नाता। संपूर्ण विश्व जो चलता है, जैसे आत्मा के होने से मनुष्य का शरीर मन बुद्धि काम करता है, आत्मा के चले जाने से वो बिना बिना पेट्रोल डीजल की गाड़ी जैसा पड़ा रहेगा, जंग खाएगा, उससे होगा कुछ नहीं। ऐसे भारत के रहने से विश्व रहता है, क्योंकि विश्व चलता है, चलता है यानी जीव चलते हैं सृष्टि में। अब जीवों के विकार भी होते हैं, उनकी वासनाएं होती है, उसके पीछे भागते भागते वो रास्ता छोड़ देते हैं, और रास्ता छोड़ देंगे तो गड्ढा ही गड्ढा है। एक बार उस ढलान पर लग जाने के बाद उनको रोकने वाला कुछ नहीं है, असहाय हो जाते। तब एक अकेला भारत ऐसा है जो कभी रास्ता नहीं छोड़ता, जिनका भटकता है उनको थाम लेता है, वापस रास्ते पर लाता है। ये भारत का काम है, भगवान ने दिया हुआ, और भारत इसको कर पा रहा है आदिकाल से। क्यों कर पा रहा है? क्योंकि भारत में इसको भूला नहीं जाता है। दिखने वाली दुनिया के पीछे क्या है? धर्म है। धर्म से चलते हैं तो अर्थ काम दोनों सिद्ध हो जाते हैं, पेट पानी भी चलता है, फलने फूलने की आकांक्षाएं हमारी सफल हो जाती है, लेकिन एक मर्यादा में रहना पड़ता है धर्म की। इसलिए व्यास मुनि ने कहा महाभारत के अंत में पांच श्लोक है, उसको भारत सावित्री कहते हैं। उनके कहने का सार उसमें, महाभारत का सार एक तरह से उसमें है। वो कहते हैं, माता पितृ सहस्राणि पुत्रदार शतानि च संसारेषु अनुभूतानि यान्ति यास्यन्ति चापरे। यानी अपने जन्म जन्मांतर की यात्रा में माता पिता पुत्र दारा ये आते रहते हैं, बिछड़ते रहते हैं।
सागर में जैसे और दो लकड़ियां बहती आती है, टकराती है, क्षण भर साथ रहती है, दूसरी लाट उनको, लहर उनको बिछोड़ देती है। ऐसा होते रहता है। हर्षस्थान सहस्राणि भयस्थान शतानि च दिवसे दिवसे मूढ़म आविशंति न पंडिता। जीवन सुख दुख का धूप छाव का खेल है, चलते रहता है, लेकिन उससे जानकार लोग मोहित नहीं होते। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं न जातु कामान न भयान न लोभान धर्म त्यजेत जीवितस्यापि हेतु। लोभ से, मोह से, प्राण से धर्म को मत छोड़ो, प्राणों के लिए भी मत छोड़ो, धर्म पर मरो, धर्म के लिए मरो, मरने के डर से धर्म मत छोड़ो। क्योंकि जीवो नित्यो हेतुरस्य धर्मो नित्यो सुख दुखेशु अनति। सुख दुख आने जाने वाले हैं, धर्म शाश्वत है, वही आधार है सृष्टि का। जीव नित्य है, हमारा देह बदलता है, हम चलते रहते हैं अपना गंतव्य पूरा होते तक।